लगने वाले इंजेक्शन की भारी कमी है LUCKNOW में। ना मार्केट में ना रेड क्रॉस में इंजेक्शन मिल रहा है। एम्फोटेरेसिन बी इंजेक्शन कहीं नहीं मिल रहा है। लिपोसोमल एम्फोटेरेसिन बी इंजेक्शन की बहुत कमी है। नौ अफसरों के अप्रूवल के बाद भी लोग परेशान हैं, यानी नौ अफसरों का इन्होंने अप्रूवल लिया उसके बाद भी इंजेक्शन नहीं। अब सवाल यह है कि बिना इंजेक्शन के इलाज कैसे होगा और मरीजों का हाल क्या होगा, वो तो आप अच्छे से समझ रहे होंगे। जिन पर बीतती है वही जानता है। सोचिए, नौ अफसरों के अप्रूवल लेने के बाद भी हाथ में इंजेक्शन नहीं आता और नौ अफसरों के अप्रूवल लेने में तीन से चार दिन लग जाते हैं। कमी है इंजेक्शन की, BLACK FUNGUS के इंजेक्शन की कमी है, ना मार्केट में है ना रेड क्रॉस के पास है। एम्फोटेरेसिन और लिपोसोमल ये दोनों नहीं मिल रहे हैं। नौ अफसरों के अप्रूवल के बाद भी नहीं मिल रहा है। ये बड़ी बात है और हैरान कर देने वाली बात है। तो ये हालात है, स्वास्थ्य सेवाएं बदहाल हैं, अस्पताल में दवाओं का अभाव है। सबसे बड़ी बात यह है कि ना तो मार्केट में जरूरी इंजेक्शन है जो BLACK FUNGUS से जूझ रहे मरीजों का इलाज कर सके, ना रेड क्रॉस के पास। और तीन संवाददाता इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। अनूप कुमार राजधानी LUCKNOW से हैं, नरेंद्र प्रताप MEERUT से हैं और JHANSI से हमारे संवाददाता एस एस झा हमारे साथ लाइव जुड़े हुए हैं। एस एस झा, आपके यहाँ क्या स्थिति है? मैं BLACK FUNGUS के बारे में बात कर रहा हूं, क्या जरूरी इंजेक्शन यहां लोगों को मिल जा रहे हैं? चूंकि अनूप जहां से जुड़े हैं यानी LUCKNOW से, यहां नौ अप्रूवल लेने के बाद भी इंजेक्शन नहीं मिल पा रहा है।
देखिए, बिल्कुल सही बात आपका कहना है कि BLACK FUNGUS के मरीज JHANSI में बढ़ते जा रहे हैं। हर रोज की तरह एक दो मरीज निकल रहे हैं। टोटल मिला के JHANSI की बात करें तो 35 मरीज जो निकल आए हैं। मेडिकल में करीब 15 मरीज हैं, जबकि प्राइवेट नर्सिंग होम में भी 20 के करीब करीब हैं। लेकिन आपको बता दें कि अभी इंजेक्शन 70 JHANSI में आए हुए थे, लेकिन इंजेक्शन की कमी पड़ गई। तमाम अभी ऑपरेशन भी होना है।
लेकिन मेडिकल में तमाम ऐसे मरीज हैं वो इंजेक्शन के सहारे अभी टिके हुए हैं, लेकिन इंजेक्शन नहीं है। जब JHANSI के जिलाधिकारी से बात हुई, उन्होंने बताया है इंजेक्शन के लिए कहा गया है, जल्द ही JHANSI में इंजेक्शन आ जाएंगे और जो मरीज है वो ठीक भी होंगे। जी।
बिल्कुल, यानी JHANSI में सिर्फ 70 इंजेक्शन आए थे, उसमें भी कमी आ गई, मरीज बदहाल हैं जो BLACK FUNGUS के मरीज हैं। तो ये स्थिति तो नरेंद्र JHANSI की है, MEERUT के क्या हालात हैं, क्या स्थिति है?
देखिए राहुल, यहाँ पे बहुत बड़ी तादाद में जो BLACK FUNGUS के मरीज हैं वो अलग-अलग जिलों में हैं और उसका सबसे बड़ा जो केंद्र है वो MEERUT है। MEERUT में बहुत बड़ी तादाद में ये मरीज हैं, करीब करीब डेढ़ सौ से ज़्यादा मरीज जो हैं वो इस समय अलग-अलग अस्पतालों में भर्ती हैं और केवल मेडिकल कॉलेज में करीब साठ से साठ से सत्तर मरीज भर्ती हैं। और अभी स्थिति यह है कि पिछले तीन चार दिन से जो इंजेक्शन है वो नहीं आ पाए हैं। स्थिति इस तरह की है कि साठ जैसे मरीज हैं और उनको हर रोज़ एक दो, दो इंजेक्शन की ज़रूरत होती है, लेकिन जो उपलब्धता है वो केवल सात या आठ इंजेक्शन की रहती है। तो समझा जा सकता है कि उसको कहाँ-कहाँ बांटा जा सकता है। अब शासन से लगातार कम्युनिकेट किया गया लेकिन इंजेक्शन नहीं आए। आज जो MEERUT के सीएमओ हैं अखिलेश मोहन, उन्होंने खुद सीरम को, जिन, जिनका केंद्र जो है वो गाजियाबाद में है, वहाँ पर चिट्ठी लिखी है और उनसे सात सौ डोज मांगी हैं। आप समझ सकते हैं कि ज़रूरत कितनी है और उपलब्धता कितनी।
बिल्कुल, ये आसानी से समझा जा सकता है कि ज़रूरत ज़्यादा है और चीज़ें मिल नहीं रही हैं। अनूप, 9 अप्रूवल ले लिए गए, 3 से 4 दिन बीत गए और उसके बाद हाथ कुछ नहीं आया, इंजेक्शन अभी तक नहीं मिला। ये स्थिति LUCKNOW में है। 24 घंटे में 13 मरीज यहां मिले हैं।
देखिए राहुल, बिल्कुल BLACK FUNGUS जो है इस वक्त सबसे ज़्यादा जो है लोगों के लिए खतरा बनता जा रहा है। अगर LUCKNOW की हम बात करें तो तकरीबन जो है दो सौ तेईस से अधिक जो मामले हैं वो अब तक आ चुके हैं और इसमें पच्चीस लोगों को अब तक जान गंवानी पड़ी है। चौबीस घंटे की बात करें तो जो तेरह हैं वो आप समझिए कि जो मरीज सामने आए हैं, आठ लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी है। और इसके लिए जो सबसे उपयोगी जो इंजेक्शन है उसको सरकार ने जो है कालाबाजारी पर रोक लगाने के लिए जो है टेक ओवर किया और सीधे जो है सीएमओ ऑफिस से जो है इसको ऑथराइज करके रेड क्रॉस सोसाइटी को जो है ये जिम्मा सौंपा ताकि कालाबाजारी जो है वो इसको, इसको लेकर के ना हो पाए। लेकिन आप समझिए कि UTTAR PRADESH के तमाम जिलों से जो है राजधानी LUCKNOW के तमाम हॉस्पिटलों में BLACK FUNGUS के जो है मरीज वो एडमिट हैं, जिनके जो तीमारदार हैं वो पिछले चार से पाँच दिन से लगातार रेड क्रॉस सोसाइटी के बाहर जो है वो धरना दिए बैठे हैं। उनको ये उम्मीद है कि उनको जो है वो इंजेक्शन जो है मुहैया हो पाएगा, लेकिन आप समझिए महज पचास इंजेक्शन जो है वो सीएमओ ऑफिस की तरफ से जो है रेड क्रॉस सोसाइटी को जो है उपलब्ध कराए जा रहे हैं, जिसका सोसाइटी ने विरोध भी जताया है और उन्होंने बताया है कि संख्या करीब 720 के करीब जो है उनको इंजेक्शन की आवश्यकता है, यानी आप समझिए महज 50 इंजेक्शन मिलेंगे और आवश्यकता है 720, तो कितना फर्क है। ऐसे में आप समझिए कि कहाँ इलाज जो है मिल पा रहा है। सरकार भले ही दावे कर रही है कि जो है हम व्यवस्था कर रहे हैं BLACK FUNGUS से निपटने के लिए, CORONA से निपटने के लिए, लेकिन आप मौजूदा वक्त में अगर हम बात करें तो रेड क्रॉस सोसाइटी पे तमाम तीमारदार जो है वो पिछले पाँच दिन से लगातार जो है वहीं पे खड़े हैं इस आस में कि उनके परिवार के लिए, उनके परिजन के लिए, मरीज के लिए जो है जो BLACK FUNGUS का उपयोगी इंजेक्शन है वो उनको मिल पाएगा। यहाँ तक कि आप समझिए सीएमओ ऑफिस से जो उनको रेफर लेटर भी दिया गया है, जो कमिश्नर ऑफिस है वहां से भी जो है लेटर दिया गया है, लेकिन जब वो लेटर लेके पहुंच रहे हैं तो सिवाय लेटर लेके भटकने के अलावा उनको इंजेक्शन मुहैया नहीं हो पा रहा है। तो हालात जो है बहुत खराब हो चुके हैं, भले दावे किए जाएं। अब ये भी बताया जा रहा है कि केंद्र सरकार की तरफ से जो है बारह सौ बीस जो है वो इंजेक्शन की जो खेप है वो UP को भेजी गई है या दी जा रही है। लेकिन सवाल ये उठता है कि जब पचास इंजेक्शन महज जो है सीएमओ ऑफिस की तरफ से दिए जा रहे हैं, जबकि आवश्यकता है सात सौ बीस की, तो कितना ये फर्क आप समझिए कि आखिर कैसे जो है BLACK FUNGUS के जो मरीज जो जिंदगी और मौत के बीच झूल रहे हैं तमाम हॉस्पिटल में, उनको आखिर इंजेक्शन कैसे मुहैया हो पाएगा। क्योंकि सरकार ने जो है ये कोशिश की थी कि इसकी कालाबाजारी ना हो पाए, क्योंकि CORONA के चलते जिस समय जिस तरह से रेमडेसिविर इंजेक्शन की जो है कालाबाजारी की गई थी, ऑक्सीजन की कालाबाजारी की गई थी, उस पर लगाम लगाने के तहत जो है ये नीति अपनाई गई थी। लेकिन अब ये जो नीति है वो लोगों की जिंदगी के ऊपर जो है लगातार भारी पड़ रही है। लोग जो है साफ कह रहे हैं कि उनका जो मरीज है वो जिंदगी के लिए तड़प रहा है, वो पिछले पाँच दिन से महज रेड क्रॉस सोसाइटी और सीएमओ ऑफिस के चक्कर लगाने के लिए मजबूर है। जाहिर सी बात है कि इस पर सरकार को देखना होगा, अधिकारियों को देखना होगा। लेकिन सवाल जो है राहुल फिर वही है कि जैसे कोविड कमांड सेंटर में CORONA पेशेंट मरीजों के लिए जो है रेफर लेटर की व्यवस्था जो है की गई थी, वही सेम स्थिति बन गई है कि अब जो है लोग सीएमओ ऑफिस जा रहे हैं, मंडल कार्यालय जा रहे हैं, वहां से लेटर तो दिया जा रहा है कि आप जाइए ब्लैक फंगस जो है लेकर आपको इंजेक्शन मिलेगा, लेकिन इंजेक्शन के नाम पे, दवा के नाम पे इनको कुछ नहीं मिल रहा है।
आपने हालात से अवगत करा दिया अनूप, स्थिति क्या है उससे आपने अवगत करा दिया। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं नरेंद्र। आपका UTTAR PRADESH की जनता से संपर्क टूट गया था, आप कुछ कह रहे थे।